Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.5 से क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। A river 3 meter deep and 40 meter wide is flowing at the rate of 2 kilometer per hour. एक नदी जो कि 3 मीटर डीप है और 40 मीटर वाइड है, वो 2 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बह रही है। How much water will fall into the sea in a minute? तो एक मिनट के अंदर कितना पानी समुद्र में गिर जाएगा? चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। हमें दे रखा है कि जो नदी है उसकी चौड़ाई 40 मीटर है और उसकी जो डेप्थ है, इनकी गहराई, वो 3 मीटर है और उसकी स्पीड बहने की है 2 किलोमीटर पर आवर। तो अगर नदी को हम क्यूबॉइड एज्यूम कर लें, क्योंकि इसकी जो हाइट है ये डेप्थ हो गई और ब्रेड्थ इसकी 40 मीटर है, ये लेंथ का काम करेगी। ये जो 2 किलोमीटर पर आवर है ना, ये हमारा लेंथ का काम करेगी और यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड ही लग जाएगा। तो लेंथ जो है पानी की, ये दे रखी है हमें, length of water moved in one hour is equal to 2 kilometre. लेकिन हमें एक घंटे से मतलब नहीं है, हमें मतलब है एक मिनट से। तो एक मिनट की लेंथ कितनी होगी? मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है वो एक मिनट की हो गई। तो अगर हम ये लेंथ निकाल लेते हैं, ये लेंथ मिल जाएगी हमें, ब्रेड्थ और हाइट, बस इसका वॉल्यूम निकाल देंगे, वही पानी का वॉल्यूम होगा। तो हमें लेंथ यहाँ वाटर की दे रखी है वन आवर में टू किलोमीटर। वन आवर में सिक्सटी मिनट्स होते हैं, तो सिक्सटी मिनट्स के अंदर ये टू थाउजेंड मीटर हो जाएगा। और वन मिनट का निकालेंगे तो फिर इस टू थाउजेंड की डिवाइड हो जाएगी सिक्सटी से। इसे जब डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, वन हंड्रेड अपॉन थ्री। ये जो लेंथ आई है, ये वो लेंथ आई है जो एक मिनट में पानी इसके अंदर मूव करेगा। तो लेंथ की जगह पे हम लिखेंगे हंड्रेड अपॉन थ्री, ब्रेड्थ और हाइट इनको लेंगे, वॉल्यूम आ जाएगा। तो water will fall into the sea in one minute is equal to length into breadth into height. Length हमने यहाँ बनाई है 100 अपॉन थ्री मीटर, ब्रेड्थ इसकी 40 मीटर दे रखी है और हाइट, इसकी हाइट वो हो जाएगी जो इसकी डेप्थ दे रखी है 3 मीटर। सॉल्व करते हैं तो ये थ्री थ्री से कट गया पूरा पूरा, 100 को 40 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4000 आएगा और मीटर का क्यूब। तो इतना पानी का इतना वॉल्यूम एक मिनट के अंदर समुद्र में गिर जाएगा। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।